वहाँ इसलाम अदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहा टाइम्स मुम्रा गाउदेवी से नीचे उतरते वक्त आटो निक्सा चालक हाथ से का शिकार हो गया और इस हाथ से में बाल बाल उस आटो निक्सा चालक की जान बची है आपको बता दे के मुम्रा बाईपास से सट कर गाउदेवी नामक की इलाका है और समराट नगर से एक रोड उपर गाउदेवी जाने के लिए है अक्सर इस रोड पर वहाँ चालक दुरगटना के शिकार हो जाते हैं आज सुभा नो बजे इसी तरह से एक आटो निक्सा चालक गाउदेवी की तरफ से उतरते वक्त उसका संतुलन बिगडा और आटोरिक्सा रोट से छलांग लगाते हुए प्राथमेश अपार्टमेंट से आटोरिक्सा का टकर हो गया आप आटोरिक्सा की तस्वीरे देखे ये नया आटोरिक्सा था टकर होने के बाद पूरी तरह से छतिग्रस्थ हो गया है आटोरिक्सा चालक उ तेज थी और तस्वीरें देखें कि रोट से इमारत भी काफी दूर है तेज रफतार आटो यहां से सीधा इमारत से जाकर टकरा जाता है गनीमत यह रही कि उस वक्त महां कोई मौजूद नहीं था वरना उसका बचना भी मुश्किल हो जा था प्राथमेस अपार्टमेंट में रहने वालों ने बताया कि जो भी गाड़ी गाउदेवी की तरफ से उतरती है उसकी रफतार काफी तेज होती है करीब दो से तीन वार इसी तरह के हाथ से हो चुके हैं इसलिए इमारत की बाउंडरी दिवाल से लग कर गढढ़ा खोद कर छोड़ा गया था मगर इस रोट क डामरी करने वालों ने गढढ़े को बंद कर दिया और आज हुए हाथ से की वज़ा ब्रेकर भी बताई जा रही है क्योंकि ये जो रोट बनाया गया है ये डामर और गिट्टी से बनाया गया है जिसकी वजह से वहाँ जो मौजूद ब्रेकर है वो दिखाई नहीं दे रहा से चालकों को ब्रेकर दिखाई नहीं देता है जिसकी वजह से हाथ से हो रहे हैं हाला कि आटो चालक उत्तम को इलाज के लिए प्राइवेट अस्पताल भेज दिया गया है मगर यहां कई बार हाथ से हो चुके है इसलिए सुरक्षा दिवाल भी उठाना बेहत जरूरी है त आज़ा तकिन खबरों के लिए हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें और विल आइकॉन दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें